नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पीएम मोदी का ऐलान 15 से 18 साल के बच्चों के लिए 3 जनवरी से वैक्सीनेशन, बुजुर्ग हेल्थ वर्कर्स के लिए 10 जनवरी से बूस्टर डोज। पीएम मोदी ने देश के नाम संबोधन में शनिवार की रात तीन बड़े ऐलान किए हैं। इसके तहत 15 साल से 18 साल के बच्चों को 3 जनवरी सोमवार 2022 से कोरोना का टीका लगाया जाएगा। बता दें, पीएम मोदी ने इसके साथ ही हेल्थ वर्कर्स और फ्रंट लाइन वर्कर्स के लिए बूस्टर डोज की घोषणा कर दी है। पीएम मोदी ने कहा कि 60 साल से अधिक उम्र के उन लोगों को भी बूस्टर डोज दिया जाएगा जो दूसरे गंभीर बीमारियों से पीड़ित हैं। बता दें, पीएम मोदी ने बच्चों के टीकाकरण का ऐलान करते हुए कहा कि यह देश की लड़ाई को तो मजबूत करेगा ही, स्कूल कॉलेज में जा रहे हमारे बच्चों और उनके माता-पिता की चिंता दूर करेगा। बता दें, हेल्थ केयर और फ्रंटलाइन वर्कर्स के लिए बूस्टर डोज का ऐलान करते हुए पीएम मोदी ने कहा, हम सबका अनुभव है कि जो कोरोना वॉरियर्स हैं, हेल्थ केयर और फ्रंटलाइन वर्कर्स हैं, इस लड़ाई में देश को सुरक्षित रखने में उनका बहुत बड़ा योगदान है। रांची सहित राज्य के दूसरे जिलों में ठंड में थोड़ी कमी आई है। हालांकि तीन दिनों के बाद शीतलहर के दूसरे दौर की शुरुआत होगी। मौसम विभाग का मानना है कि 27 दिसंबर से बादल छाएंगे, उसके बाद 28, 29 और 30 दिसंबर तक राज्य के कई इलाकों में हल्की बारिश की संभावना जताई गई है। बता दें, मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि झारखंड के उत्तर पश्चिम और निकटवर्ती मध्य भाग में कहीं-कहीं हल्की वर्षा हो सकती है। 29 दिसंबर को झारखंड सरकार की दूसरी वर्षगांठ। 29 दिसंबर को झारखंड सरकार के गठन के दो वर्ष पूरे हो जाएंगे। सरकार दूसरी वर्षगांठ को समारोह पूर्वक मनाने की तैयारियों में जुटी है। बता दें, इस मौके पर सरकार की ओर से कई घोषणाएं किए जाने, नियुक्ति पत्र बांटे जाने व अन्य राज्यवासियों को योजनाओं की सौगात दिए जाने की उम्मीद जताई जा रही है। अभी तक की तैयारियों के अनुसार मुख्य कार्यक्रम का आयोजन मोराबादी मैदान में होगा, जहां करोड़ों की योजनाओं का शिलान्यास और उद्घाटन होगा। इसके अलावा जिलों में भी कार्यक्रम आयोजित होंगे। बता दें, राज्य सरकार की महत्वाकांक्षी योजना आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार के तहत अब तक की उपलब्धियों पर खास फोकस होगा और इस योजना को इसी रूप में अथवा किसी अन्य रूप में आगे भी जारी रखने पर निर्णय लिया जा सकता है। एचईसी कर्मचारियों की हड़ताल जारी, इकतीस तक वेतन भुगतान की मांग। बकाया वेतन भुगतान की मांग को लेकर एचईसी के तीनों प्लांट के कर्मचारियों की हड़ताल शनिवार को भी जारी रही। निगम कर्मियों ने प्रबंधन के खिलाफ नारेबाजी कर प्रदर्शन किया। इधर हटिया प्रोजेक्ट वर्कर्स यूनियन के महामंत्री राणा संग्राम सिंह ने निगम प्रबंधन से एक साथ शेष दो माह के वेतन भुगतान की मांग की है। उन्होंने कहा है कि प्रबंधन 31 दिसंबर तक वेतन का भुगतान करे, ऐसा नहीं होने पर आंदोलन जारी रहेगा।
छब्बीस हजार शिक्षक भर्ती के लिए फिर बदलेगी नियमावली। राज्य के प्रारंभिक स्कूलों में छब्बीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया नियमावली के फिर से संशोधन के बाद ही शुरू होगी। नियमावली में भोजपुरी, अंगिका और मगही विषय के शामिल होने के बाद नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की जाएगी। बता दें, स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग फिर से इसकी तैयारी शुरू कर रहा है। प्राथमिक, मिडिल से लेकर हाई स्कूलों में शिक्षकों का पद जिला स्तर का है और उनकी नियुक्ति जिला स्तर पर होती है। राज्य सरकार ने दो दिन पूर्व ही जिला स्तर की नियुक्ति के लिए जनजातीय भाषाओं और क्षेत्रीय भाषाओं की सूची जारी की है। इस आधार पर अब फिर से नियमावली में संशोधन किया जाएगा। एक जनवरी से पारा शिक्षक होंगे सहायक अध्यापक। राज्य के पैंसठ हजार पारा शिक्षक एक जनवरी 2022 से सहायक अध्यापक कहलाएँगे। बता दें, पारा शिक्षकों की सेवा शर्त नियमावली और बढ़े हुए मानदेय पर कैबिनेट की अगली बैठक में मुहर लगेगी। वहीं मुख्यमंत्री hemant Soren 29 दिसंबर को राज्य सरकार के दो साल पूरे होने के उपलक्ष्य में इनकी विधिवत घोषणा करेंगे। बता दें, पारा शिक्षकों को 1 जनवरी 2022 के प्रभाव से ही बढ़ा हुआ मानदेय मिलेगा। इसमें शिक्षक पात्रता परीक्षा पास प्रशिक्षित करीब तेरह हजार पारा शिक्षकों को पचास फीसदी, वहीं पचास हजार प्रशिक्षित पारा शिक्षकों को चालीस फीसदी बढ़ोतरी के साथ मानदेय का भुगतान मिलेगा। उन्हें फरवरी में मिलने वाला जनवरी का मानदेय इसी बढ़ोतरी के साथ दिया जाएगा। चौदह साल बाद हाई स्कूलों के एक सौ तिरपन शिक्षक बनेंगे प्रधानाध्यापक। राज्य के हाई स्कूलों के एक सौ तिरपन सहायक शिक्षक प्रधानाध्यापक के पद पर प्रोन्नत होंगे। बता दें, चौदह साल बाद प्रधानाध्यापक के पद पर प्रोन्नति होगी। इसके लिए स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के माध्यमिक शिक्षा निदेशालय ने ऐसे एक सौ तिरपन शिक्षकों की औपबंधिक सूची जारी कर दी है। इसमें 24 साल की सेवा पूरी करने वाले स्नातकोत्तर योग्यताधारी शिक्षकों के नाम शामिल किए गए हैं। वहीं अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति श्रेणी के स्नातक प्रशिक्षित वेतनमान उच्च विद्यालय संवर्ग के 18 वर्ष की सेवा पूर्ण करने वाले स्नातकोत्तर योग्यताधारी कार्यरत शिक्षकों को शामिल किया गया है। कोडरमा में डीसी आवास के दो हाउस गार्ड समेत 18 पॉजिटिव मिले। पिछले सप्ताह से कोडरमा जिले में कोरोना के मरीजों में जबरदस्त इजाफा हुआ है। बता दें, इससे जिले में तीसरी लहर की आशंका बढ़ गई है। शनिवार को पिछले 24 घंटे में 18 कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले। इससे पहले 24 दिसंबर को 22 संक्रमित मिले थे। बता दें, कोरोना के मामलों में तेजी आने से चिंतित जिला प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग ने लोगों से लापरवाही से बचने की सलाह दी है। जिले में इस समय कुल पॉजिटिव मरीजों की संख्या बढ़कर 105 हो गई है। शनिवार को आरटीपीसीआर जाँच में एक और ट्रू नेट से 10, रैपिड एंटीजन किट से सात पॉजिटिव मरीज पाए गए हैं, जिनमें तीन मरीज स्वस्थ भी हुए हैं।
बाबा बैद्यनाथ मंदिर जाने से पहले जाने नियम। झारखंड के देवघर में विशेष तैयारी की गई है। बता दें, बाबा बैद्यनाथ मंदिर में दर्शन करने आने वाले श्रद्धालुओं को कोविड का दोनों टीका लगाना अनिवार्य रहेगा। इसके बिना भक्तगण बाबा के दर्शन नहीं कर पाएंगे। बता दें कि नए साल के मौके पर भगवान भोलेनाथ के दर्शन करने के लिए दूर दूर से भक्त यहां आते हैं। नए साल में बैद्यनाथ मंदिर में उमड़ने वाली भीड़ को देखते हुए शुक्रवार के दिन ही जिले के अधिकारियों ने बाबा मंदिर और रूट लाइन का निरीक्षण किया। अधिकारियों ने देवघर आने वाले श्रद्धालुओं के लिए हर संभव सुविधा, सुरक्षा एवं स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर रूट लाइन, बाबा मंदिर प्रांगण और मंदिर के आसपास के क्षेत्रों का निरीक्षण कर की जाने वाली तैयारियों का जायजा लिया। झारखंड में एक बार फिर कोरोना के केस बढ़ने लगे हैं। बता दें, झारखंड में पचपन नए केस मिले हैं, जबकि 18 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या दो सौ छिहत्तर है। भारत में इकहत्तर सौ नवासी नए केस मिले हैं, जबकि बहत्तर सौ छियासी मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या सतहत्तर हजार पाँच सौ चौरासी है। हटिया बंडामुड़ा रेलखंड में दो मालगाड़ियों की आमने सामने टक्कर। हटिया बंडामुड़ा सेक्शन पर रेलवे दुर्घटना के बारे में जानकारी सामने आ रही है। बता दें, झारखंड में हटिया राउरकेला रेलखंड पर शनिवार रात नौ बजकर चालीस मिनट को दो ट्रेनें आमने सामने टकरा गई। टक्कर इतनी जोरदार थी कि इंजन के साथ कई वैगन के परचक्के उड़ गए। बता दें, दोनों ट्रेनों में बैठे loco pilot, assistant loco pilot train के टकराने से पहले इंजन से कूद पड़े। इस दुर्घटना में लोको पायलट रंजीत कुमार को गंभीर चोट आई है। मीडिया रिपोर्ट से मिली जानकारी के अनुसार इस भीषण दुर्घटना के बाद बानो रेलवे पुलिस और कई वरिष्ठ अधिकारी घटनास्थल पर पहुंच गए हैं। हजारीबाग जीटी रोड पर गैस टैंकर पलटा, 10 किलोमीटर इलाका सील। झारखंड बिहार की सीमा से सटे हजारीबाग की तनुआ घाटी में हथिया बाबा मंदिर के पास शनिवार देर रात एक गैस भरा टैंकर पलट जाने से रात भर लोग दहशत में रहे। बता दें, पलटते ही टैंकर में आग लग गई। खतरे की आशंका और सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए पुलिस ने दोनों ओर से 10 किलोमीटर तक के इलाके को सील कर राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दो पर दोनों और वाहन को रोक दिया। बता दें, टैंकर पर सवार एक व्यक्ति को घायल अवस्था में एम्बुलेंस से इलाज के लिए बाराचट्टी बिहार भेज दिया गया है। साढ़े चौदह करोड़ की लागत से झारखंड में बनेंगे छत्तीस इंटीग्रेटेड फार्मिंग क्लस्टर। ग्रामीण झारखंड की आजीविका को सशक्त करने के साथ साथ अस्थायी परिसंपत्तियों के सृजन की दोहरी मंशा से शुरू की गई इंटीग्रेटेड फार्मिंग क्लस्टर परियोजना के शुभारंभ के साथ साथ झारखंड में इस परियोजना के जमीनी स्तर पर क्रियान्वयन की दिशा में प्रयास शुरू कर दिए गए हैं। बता दें, शुरुआती चरण में इस परियोजना के तहत राज्य के सभी जिलों में छत्तीस क्लस्टर पर काम शुरू होगा।
इसकी अनुमानित लागत साढ़े चौदह करोड़ आंकी गई है। झारखंड में इस परियोजना को Jharkhand state livelihood promotion society विभिन्न विभागों के समन्वय के साथ अंजाम देगा। किसान डेयरी से शुरू हुआ झारखंड में भ्रूण प्रत्यारोपण। केंद्र प्रायोजित कार्यक्रम के तहत रांची के किसान डेयरी फार्म ओरमांझी से झारखंड का पहला भ्रूण प्रत्यारोपण किया गया। बता दें, नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के डॉक्टर एसपी सिंह व doctor Devendra Swami, Jharkhand state implement agency के डॉक्टर प्रवीण झा, नोडल पदाधिकारी के के तिवारी आदि उपस्थिति में किसान डेयरी फार्म की गायों में भ्रूण प्रत्यारोपण किया गया। इसके लिए एक माह पूर्व ही किसान डेयरी फार्म ओरमांझी का चयन किया गया था। बता दें, भ्रूण प्रत्यारोपण को लेकर परमेश्वर साहू व सरकार के बीच एमओयू किया गया था। डॉक्टर एसपी सिंह ने कहा कि लिंग सॉर्टेड वीर्य से 90 प्रतिशत गायों से जन्म लेने वाली बाछी होगी। हर गाय के लिए किसान से 750 रुपये लिए जाएँगे। तीन बार गाय का गर्भाधान किया जाएगा। तीन बार में गर्भाधान नहीं होने पर पाँच सौ रुपये किसान को वापस दिया जाएगा। झारखंड में टीकाकरण की रफ्तार में आई तेजी। राज्य में कोरोना टीकाकरण की रफ्तार में तेजी आई है। फिलहाल रोजाना एक लाख साठ हजार से अधिक लोगों को टीका लगाया जा रहा है। इस वजह से राज्य में टीकाकरण के पहले डोज में चार जिले ग्रीन जोन में आ गए हैं। बता दें, ग्रीन जोन में शामिल सबसे ऊपर पैदान पर पूर्वी सिंहभूम जिला है, जहां सबसे अधिक नवासी फीसदी आबादी को पहला डोज का टीका लग चुका है। वहीं खूंटी में तिरासी फीसदी और पाकुड़ में इक्यासी फीसदी आबादी को टीका लगाया जा चुका है। स्वास्थ्य विभाग के ताज़ा आंकड़ों के अनुसार राज्य के कई जिले ग्रीन जोन के करीब हैं। इनमें अस्सी फीसदी में से अधिक आबादी को टीका लग जाएगा। इन जिलों में दुमका में नवासी फीसदी, जामताड़ा में अठहत्तर फीसदी, रांची में अठहत्तर फीसदी, कोडरमा में सतहत्तर फीसदी, साहिबगंज सतहत्तर फीसदी, हजारीबाग में सतहत्तर फीसदी आबादी को टीका का पहला डोज दिया जा चुका है। झारखंड की हेमंत सरकार शुरू करेगी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना। झारखंड सरकार राज्य के छात्रों को उच्च शिक्षा के लिए स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड लाने पर विचार कर रही है। मुख्यमंत्री hemant Soren ने इसकी योजना बनाने का निर्देश राज्य के आला अधिकारियों को दिया है। बता दें, आगामी बजट सत्र में इसकी घोषणा की जा सकती है। मुख्यमंत्री hemant Soren ने कहा भी था कि सरकार हर वर्ग के बच्चों को उच्च शिक्षा दिलाने में हर संभव मदद पहुंचाएगी। राज्य सरकार ने बंगाल व बिहार की तर्ज पर स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना लाने जा रही है। बता दें, योजना के तहत सरकार छात्रों को 10 लाख रुपए तक का सॉफ्ट लोन देने की योजना बना रही है। इसमें यूपीएससी की तैयारी करने वाले छात्र, आईआईटी, आईआईएम में दाखिला लेने वाले छात्रों अथवा विदेश में उच्च शिक्षा ग्रहण करने वाले स्टूडेंट को कार्ड दिया जाएगा।
जेएसएससी परीक्षा का आवेदन शुल्क हजार रुपया से घटाकर सौ रुपया। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2021 के परीक्षा शुल्क में संशोधन किया है। इच्छुक अभ्यर्थियों को एक हज़ार के बदले अब सौ रुपये परीक्षा शुल्क जमा करना होगा। वहीं झारखंड राज्य के एससी व एसटी अभ्यर्थियों को दो सौ पचास रुपये के बदले पचास रुपये शुल्क देना पड़ेगा। बता दें, आयोग के परीक्षा नियंत्रक द्वारा जारी आदेश के अनुसार विज्ञापन की शेष सभी शर्तें यथासंभव रहेगी। बोकारो के झुमरा पहाड़ में तेजी से होगा सड़क निर्माण कार्य। झारखंड के बोकारो जिले के गोमिया प्रखंड अंतर्गत झुमरा पहाड़ से सीतकोपी तक की निर्माणाधीन सड़क का निर्माण कार्य वन विभाग द्वारा एनओसी नहीं मिलने के कारण पिछले तीन वर्षों से बंद है। बता दें, अब वन एवं पर्यावरण विभाग द्वारा मिले दिशा निर्देश के बाद हजारीबाग पूर्वी वन प्रमंडल के डीएफओ ने कुछ शर्तों के साथ सड़क निर्माण के लिए एनओसी दे दिया है। एनओसी मिलते ही सड़क निर्माण कार्य का रास्ता साफ हो गया। इससे विकास के मार्ग भी प्रशस्त होंगे। ओमिक्रोन को लेकर चतरा स्वास्थ्य विभाग अलर्ट। कोविड के नए वेरिएंट ओमिक्रोन को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग अलर्ट पर है। बता दें, चतरा से सटे कोडरमा जिले में लगातार कोरोना संक्रमित मरीज मिलने से विभागीय अधिकारी चिंतित हैं। इससे निपटने की सभी आवश्यक तैयारी पूरी की जा रही है। बता दें, जिले में प्रतिदिन लगभग एक हजार लोगों की आरटीपीसीआर जांच की जा रही है। जिला महामारी पदाधिकारी डॉक्टर आशुतोष कुमार ने बताया कि कोविड को लेकर मेडिकल टीम का गठन कर दिया गया है ताकि आपातकाल की स्थिति में मरीजों को बेहतर सुविधा मुहैया कराया जा सके। टाटा मोटर्स वर्कर्स यूनियन का चुनाव 31 दिसंबर को। टाटा मोटर्स वर्कर्स यूनियन के चुनाव 2022-24 की घोषणा कर दी गई है। बता दें, चुनाव पदाधिकारी विजय कुमार शर्मा ने शुक्रवार को अधिसूचना जारी की। पचासी कमेटी मेंबर के लिए 31 दिसंबर की सुबह आठ बजे से शाम पाँच बजे तक मतदान होगा। उसी दिन मतगणना और को ऑप्शन का प्रस्ताव आएगा। बता दें, इकतीस दिसंबर को ही पदाधिकारियों का चयन और कमेटी मेंबरों की पहली बैठक भी होगी। बिहारी भाषा को लेकर झारखंड में आंदोलन। झारखंड आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा रांची जिला समिति के तत्वावधान में शनिवार को झारखंड आंदोलनकारी शहीद निर्मल महतो की इकहत्तरवीं जयंती पर निर्मल महतो चौक स्थित प्रतिमा पर माल्यार्पण व श्रद्धा सुमन अर्पित कर मनाई गई। इस अवसर पर मांग की गई थी कि झारखंड आंदोलनकारी निर्मल महतो को शहीद का दर्जा दी जाए एवं उनका नाम गजट में प्रकाशित किया जाए। बता दें, उन्होंने राज्य सरकार से मांग की कि निर्मल महतो के सपनों का झारखंड बनाया जाए। राज्य में मैथिली, भोजपुरी, मगही व अंगिका भाषा को लागू कर शहीद निर्मल महतो को शर्मसार ना किया जाए, क्योंकि हम लोग इन्हीं भाषाओं अर्थात बिहार से लड़ाई लड़कर अलग राज्य का निर्माण किए हैं।
झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन ने तेज की जेपीएससी के खिलाफ प्रदर्शन। झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन के बैनर तले जेपीएससी में हो रही गड़बड़ी के विरुद्ध आंदोलन के पचपनवें दिन शहीद निर्मल महतो की प्रतिमा पर माल्यार्पण करके श्रद्धांजलि अर्पित की गई। बता दें, जेपीएससी आंदोलन झारखंड अलग राज्य के लिए शहीद निर्मल की तर्ज पर करने का संकल्प लिया गया। इस मौके पर अध्यक्ष देवेंद्र नाथ महतो, संजीत महतो ने कहा कि शहीद निर्मल महतो की शहादत के परिणाम राज्य का गठन, भगवान बिरसा मुंडा का सपना, अबुआ दिसुम अबुआ राज को लेकर झारखंड राज्य का गठन किया गया, लेकिन जेपीएससी राज्य गठन के उद्देश्य के विपरीत कार्य कर रही है। चतरा बनेगा industry hub. Shyama Prasad Mukherjee rurban mission के सराढ़ू क्लस्टर का भाग्य बदलने वाला है। बता दें, टंडवा प्रखंड के सराढ़ू क्लस्टर के तहत आने वाले गांव खुशहाल होंगे। प्रशासन श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूबन मिशन के तहत लघु उद्योगों का बिछाने जा रहा है। फिलहाल यहां साबुन, सर्फ, अगरबत्ती और सैनिटरी नैपकिन निर्माण की योजना है। इसके अलावा दीदी कैफे भी खोला जाएगा। बता दें, प्रथम चरण में उद्योग स्थापना के लिए सराढ़ू गांव का चयन किया गया है। भारत में शादी की उम्र बढ़ाने के सवाल पर लड़कियों की सोच। हाल ही में भारत सरकार ने बाल विवाह निषेध अधिनियम 2019 के अंतर्गत महिलाओं की शादी की उम्र 18 से 21 साल करने की घोषणा की है, जिसे लेकर एक बड़ा तबका खुश भी है तो वहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो सरकार के इस फैसले का विरोध भी कर रहे हैं। इसके पीछे उनके अपने तर्क हैं। हालांकि देश के ज़्यादातर लोगों ने सरकार के फैसले की काफ़ी सराहना की है। यही वजह है कि शीतकालीन सत्र में भी इसे आसानी से पास करा लिया गया। बता दें, इसी संदर्भ में गढ़वा के राजकीयकृत उच्च विद्यालय मेराल में छात्र छात्राओं को जागरूक करने के लिए एक वाद विवाद कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें स्कूली छात्र छात्राओं ने बढ़ चढ़कर न सिर्फ हिस्सा लिया बल्कि अपने विवेक पर अपने विचार भी रखे। इस प्रतियोगिता में नौवीं से बारहवीं क्लास तक की छात्राओं ने हिस्सा लिया। बिजली कटौती से परेशान रामगढ़ में आंदोलन। रामगढ़ जिले में बिजली की समस्या दिन प्रतिदिन गहराती जा रही है। हालात ऐसे हैं कि जिले में हर दिन दस दस घंटे तक की बिजली कटौती हो रही है, जिससे लोगों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। बता दें, जिसके खिलाफ अब रामगढ़ चेंबर ऑफ कॉमर्स ने मोर्चा खोल दिया है। बिजली कटौती के विरोध में रामगढ़ चेंबर ऑफ कॉमर्स ने अपने आंदोलन के दूसरे चरण की योजना बना ली है। जानकारी के मुताबिक 29 और 30 दिसंबर को विद्युत अधीक्षण अभियंता के कार्यालय परिसर को घेरने का ऐलान किया गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना प्यारा सा फीडबैक अवश्य दे। Thank you.